परिचय। शतरंज की एक बिसात में आठ पंक्तियाँ और आठ स्तंभ होते हैं। क्या आप बिसात के कुल खानों की संख्या बता सकते हैं? हाँ, हम दोनों संख्याओं का गुणा करके यह गणना कर सकते हैं। आइए गुणा के बारे में पढ़ें। आओ सीखें। गुणन के नियम समझना। दस के गुणज से गुणा करना। दो और तीन अंकों की संख्याओं का गुणा करना। गुणन के नियम एक। हम गुणन के कुछ नियमों से शुरू करेंगे। शून्य से किसी भी संख्या का गुणा करने पर गुणनफल शून्य आता है। किसी संख्या का एक से गुणा करने पर गुणनफल वही संख्या रहती है। उदाहरण, पाँच का शून्य से गुणा करने पर गुणनफल शून्य होगा। पाँच का एक से गुणा करने पर गुणनफल पाँच होगा। गुणन के नियम। दो। गुणा तालिका विभिन्न संख्याओं के गुणन नियमों पर आधारित होती है। दो से लेकर नौ तक गुणन तालिका स्क्रीन पर दिखाई गई है। मानसिक रूप से गुणन। आइए अब जबानी गुणन के कुछ उदाहरण देखें। जेनिफर ने छत्तीस रुपए में दो दर्जन अंडे खरीदे। उसने कितने अंडे खरीदे? हम जानते हैं कि एक दर्जन बारह के बराबर होता है, इसलिए दो दर्जन चौबीस के बराबर होगा। अतः जेनिफर ने छत्तीस रुपए में चौबीस अंडे खरीदे। गुणन तालिका। मैं पंद्रह की गुणन तालिका नहीं जानती। नहीं, लेकिन मैं पाँच और दस के गुणन तालिका की सहायता से पंद्रह की गुणन तालिका बना सकता हूँ। पाँच और दस की तालिका को देखो। अब इन दोनों संख्याओं को हरे बॉक्स में जोड़ दो। हमें पंद्रह की गुणन तालिका मिल गई।
उदाहरण, डायना एक दिन में दस मोती की माला बनाती है। बीस दिन में वो कितनी माला बनाएगी? हमें दस को बीस से गुणा करना होगा। चरण एक, पहले शून्य के बगैर अंकों का गुणा करिए। दो का गुणा एक से गुणनफल दो होगा। चरण दो, शून्य की संख्या गणना कीजिए और उत्तर के दाहिने तरफ़ लगा दीजिए। इस मामले में हमारे पास दो शून्य हैं, अतः अंतिम उत्तर 200 होगा। दो और तीन अंकों की संख्याओं का गुणन। आइए 144 से 43 का गुणा करें। इकाई स्थान से गुणा शुरू करें। तीन बार चार, बारह होगा। दो को इकाई के स्थान पर लिखें और एक को दहाई के अंक के लिए हासिल ले लें। तीन का गुणा दहाई के अंक चार से गुणा करें, गुणनफल बारह होगा और इसमें एक जोड़ दें, जो आपने हासिल लिया था। यह तेरह के बराबर होगा। दहाई के स्थान पर तीन को लिखें और एक को सैकड़ा के स्थान के लिए हासिल ले लें। तीन का गुणा सैकड़ा स्थान के अंक एक से गुणा करें और उसमें हासिल लिया गया एक जोड़ दें। सैकड़ा के स्थान पर हम चार लिखेंगे। अब इकाई के स्थान पर शून्य लिखें और इकाई के स्थान से चार से गुणा करना शुरू करें। चार बार चार का गुणनफल सोलह होगा। दहाई के स्थान पर छह लिख दें और एक को सैकड़ा के स्थान के लिए हासिल ले लें। चार का गुणा सैकड़ा स्थान के चार से करें और उसमें हासिल लिया गया एक जोड़ दें। सैकड़ा के स्थान पर सात लिखें और एक को हज़ार के स्थान के लिए हासिल ले लें। चार का संख्या एक से गुणा करें और हासिल लिया गया एक उसमें जोड़ दें। हज़ार के स्थान पर पाँच लिखें। अब दोनों मानों को जोड़ दें। हमें छह हज़ार एक सौ बानवे प्राप्त हुआ। अतः एक सौ चवालीस का तैतालीस से करने पर छह हज़ार एक सौ बानवे प्राप्त हुआ।
गुणन कलन विधि। अब हम 247 का 38 से गुणा लेटिस कलन विधि से करेंगे। हम अंकों का एक एक कर गुणा करेंगे और बॉक्स में लिखेंगे। इकाई के बॉक्स में एक लिख दें और दहाई के बॉक्स में दस लिख दें। पहले दो और तीन का गुणा करें। उत्तर हुआ छह। नीचे के बॉक्स में एक लिखें और ऊपर के बॉक्स में दस लिखें। फिर चार का तीन से गुणा करें। बॉक्स में उत्तर लिखें। अब सात बार तीन का योग इक्कीस होगा। इसी तरह आठ बार दो का योग सोलह होगा। आठ बार चार का योग बत्तीस होगा और आठ बार सात का योग छप्पन होगा। अब नीचे से शुरू करें और विकर्ण रेखाओं के दिशा में जोड़ें। ये छह है, इसे लिखें। दो धन पाँच धन एक का योग आठ होगा। छह धन तीन धन दो धन दो का योग तेरह होगा। हमें दो अंकों का उत्तर मिला, इसलिए नीचे तीन लिखेंगे और एक को अगली पंक्ति के लिए हासिल ले लेंगे। एक धन छह धन एक धन आठ और हासिल लिया हुआ एक जोड़ दें, योग नौ प्राप्त होगा और शून्य शून्य रहेगा। हमें उत्तर मिला शून्य नौ तीन आठ छह। अतः हमारा उत्तर हुआ दो सौ सैतालीस और अड़तीस का गुणनफल नौ हजार तीन सौ छियासी है। हमने क्या चर्चा की? गुणन के नियम और तालिका जानना। किसी संख्या को शून्य और एक से गुणा करने पर क्रमशः शून्य और वही संख्या प्राप्त होती है। दस और उसके गुणज से गुणा करना एक सरल दो चरणों की प्रक्रिया है।